बद्रीनाथ के साइकिलिस्ट सोमेश पवार ने साइकिल से बारह ज्योतिर्लिंगों की यात्रा शुरू की। पांडुकेश्वर के रहने वाले सोमेश पवार ने इसकी शुरुआत बद्रीनाथ से की। वहीं शनिवार को मसूरी के जोर्ज एवरेस्ट पहुंचे। यहां एस डी एम शैलेंद्र सिंह नेगी सहित कई अधिकारियों ने उनका स्वागत किया। सोमेश पवार ने कहा कि उनकी यात्रा के पीछे हमेशा से कोई न कोई मकसद जरूर रहता है। सोमेश ने बताया, दो हज़ार बीस में जब उन्होंने बद्रीनाथ धाम से कन्याकुमारी तक चार हज़ार किलोमीटर तक की यात्रा की तो ये यात्रा इकतालीस दिनों में पूरी हुई थी। वर्ष दो हज़ार इक्कीस में बद्रीनाथ धाम से देश के चारों धामों द्वारिकापुरी, जगन्नाथपुरी और रामेश्वरम तक की आठ हज़ार किलोमीटर की यात्रा की गई है, जो कि एक सौ एक दिनों में पूरी की गई थी। इस साल बद्रीनाथ धाम से बारह ज्योतिर्लिंगों की यात्रा शुरू की गई है और यह यात्रा उनके लिए बेहद खास है और वे इसके लिए काफी उत्साहित भी हैं। सोमेश पवार ने बताया कि इस वर्ष की यात्रा का उद्देश्य हिमालय के पर्यावरण और संस्कृति के संरक्षण और प्रचार प्रसार करना है। मसूरी से नरेश नौटियाल की रिपोर्ट।
चलो मैं चक्कर मार ले रहा हूँ आपकी।
जो मेरी जो यात्रा हुई थी वो दो हज़ार बीस में सबसे पहले यात्रा नशा मुक्ति के लिए हुई थी, जो कि बद्रीनाथ धाम से कन्याकुमारी तक की यात्रा थी। लगभग दस से ग्यारह राज्य उस यात्रा के दौरान आए थे और संपूर्ण भारत में युवाओं के लिए नशा मुक्ति का जो अभियान चलाया था, कहीं ना कहीं भगवान बद्री विशाल जी की कृपा से वो यात्रा बहुत अच्छे से हुई और कहीं ना कहीं युवाओं के दिमाग में भी ये आया, क्योंकि जब मैं घर वापसी आया तो काफ़ी युवाओं ने प्रोत्साहन भी किया कि आप हमारे लिए इतना कार्य कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं हमारा फर्ज भी बनता है आपके इस कार्य को एक उद्धार समझकर मतलब इस चीज़ को हम अपनाएं।
एक साइकिल राइडर हैं और विगत कई वर्षों से वो देश की यात्रा कर रहे हैं साइकिल से, और हर यात्रा में उनका अलग अलग संदेश होता है।
तो कई लोगों।
कभी वो नशा मुक्ति के लिए काम करते हैं, कभी वो जो है हिमालय बचाने के लिए जिस समय यात्रा चल रही है, कभी वो युवाओं को जो है अपने फ्यूचर के लिए, राष्ट्र के लिए समर्पण का जो संदेश को उसको लेकर चलते हैं। और दो हज़ार बीस में उन्होंने माणा गांव से रामेश्वरम की यात्रा की थी और पिछले साल दो हज़ार इक्कीस में उन्होंने जो है बद्रीनाथ से लेकर के और जो चार धाम है द्वारिकापुरी, जगन्नाथपुरी और रामेश्वरम की यात्रा की।